बेल आइकन दबाइए और happii fi के अपडेट्स पाइए।
Ladies and gentlemen, boys and girls, children of my age, नर हो या नारी, विपदाएँ हो बड़ी बड़ी भारी भारी, हमारा शो janhit mein jaari. मैं हूँ Kettan Singh. 26 जनवरी Republic Day, गणतंत्र दिवस। कहा जाता है कि हर देश का फ्यूचर जो होता है उस देश के यूथ के हाथों में होता है। हमारे देश का भी वही है, लेकिन हमारे देश का यूथ जो यूट्यूब पे, जहाँ पर आप ये शो देख रहे हैं, यहाँ पे अनगिनत वीडियोस डाउनलोड कर करके ऑनलाइन ऑफलाइन देखता रहता है। गूगल विरासत में मिली हुई है, जो चीज़ के बारे में जानना है गूगल पे डालो, फर्र से आपको मिल जाता है हर एक इंफॉर्मेशन। हमारे यूथ को यह तो पता है कि सनी लियोनी इससे पहले क्या काम करती थी और वो काम कहां कहां देखने के लिए मिल सकता है। 32B है, 36C है, हर इंफॉर्मेशन उनको बड़े अच्छे से पता होती है। लेकिन क्या उन्हें यह डिटेल में पता है कि 26 जनवरी क्यों मनाई जाती है?
It's a main day of uh, India.
क्यों मनाते मतलब यार, उस दिन आज़ादी मिली थी अपन को।
Because it is our national day, so we have to celebrate that.
क्योंकि फ्रीडम मिला था वो डे पे।
Because that time our constitution was formed.
I'm really clueless about this.
तो एक दिन ही तो मिलता है Republic Day.
Constitution of India was accepted wholeheartedly. Yeah.
Because I see, I do not know much about it because I'm just too. I just don't care about it much.
हम Republic क्यों मनाते हैं? हमको आज़ादी चाहिए।
तेरी माँ की। Anyways, coming back to 26 of January, गणतंत्र दिवस, Republic Day. मुझे याद है वो डीडी वन की परेड। ओहो, मतलब पूरा परिवार साथ में बैठ के देखा करता था। कमेंट्री होती थी, एक से एक भारी भारी कमेंटेटर्स बैठे होते थे। सुबह सुबह जनवरी की ठंड में ऐसा लगता था जबरदस्ती उनको बिठाया गया है। वो लोग भी लगे हुए हैं। यह है भारत का अग्नि मिसाइल जिसकी मारक क्षमता 120 किलोमीटर है। लोगों के घरों में अलग माहौल होता था। मुझे याद है हम लोग घर में बैठा करते थे और बगल में एक अंकल थे, वो भोपाल से थे। वो तुरंत कहते थे अपनी बीवी से, यो यो देख रही हो, ये एमपी की झांकी बनाई हुई है, एकदम मतलब यो भारी लग रही है जैसे तुम्हारा मायका लग रही होता है। बिहार के लोग अलग, हो अपने झांकी कहीं नहीं है हो, कहीं ना कहा चारे में फंसा होगा कहीं पे। china, china हमारा परेड देख के इसका मतलब हिंदी में अगर अनुवाद किया जाए तो होता है इनमें से कौन कौन सी चीज मेड इन china है। US, hey holy shit, they invited Russia as chief guest, sent $2 billion to Pakistan. Pakistan जब हमारा परेड देखता है तो पाकिस्तान कहता है ये क्या कर रहे हैं भारत वाले, क्या कर रहे हैं, उन्होंने अग्नि बनाई, हमने गजनी बनानी है, आप पैसे लगाएँ। मगर जनाब हमारे देश की गरीबी, गरीबी गई भाड़ में, आप क्या करते हैं, गरीबी हटा के किसी का भला हुआ है, आप गरीबों को रहने दें वरना हमारी बढ़ोतरी कैसे होगी, आप पैसे लें, आप डिफेंस में लगाएँ। मगर जनाब भूखमरी, भूखे नंगे लोग जितने रहेंगे हमारे देश में उतना ही काम होता रहेगा, वरना बाकी का काम कौन करेगा, नौकर चाकर कहां से आएंगे। मगर आप मिसाइल बनाएं। Republic Day से हमारी और भी कई सारी यादें जुड़ी हुई हैं, जैसे घटिया डालडा में बने स्कूल में मिले लड्डू, ड्राई डे आज की डेट में, अमेजॉन पे Republic Day sale, Set Max पे बॉर्डर, जी सिनेमा पे तिरंगा और ज्यादा से ज्यादा मनोज कुमार। 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू हुआ था, इसलिए गणतंत्र दिवस मनाया जाता है। संविधान हमारे नेशनल एम्बलम के उस चौथे शेर की तरह है जो हमको पता है पीछे ही है, लेकिन कभी दिखाई नहीं देता। जैसे मेरा चश्मा आप देख रहे हैं, आपको लग रहा होगा इसमें कांच है, लेकिन नहीं है। <laughs> लेकिन वहां पर शेर है। उसी तरह से हमारा संविधान भी है, दिखता नहीं है। तो भाई हुआ यूं कि 1950 में जैसे ही संविधान पैदा हुआ, लोगों ने कहा अरे भाई बधाई हो, है संविधान हुआ है, संविधान हुआ है। लोगों ने पूछा वो तो ठीक है, लेकिन लड़का हुआ है या लड़की हुआ है? अरे भाई कैसी बात कर रहे हैं यार, हमारा देश है, सब कुछ इक्वल होगा है। मुंबई में, कोलकाता में सब कुछ इक्वल माना जाता है, हरियाणा में डाउटफुल है। दिल्ली का आप अपने हिसाब से लगा लो। और अपने इधर क्या रिवाज है कि जैसे ही लड़का होता है, बच्चा होता है, तो पहले ही ठप्पा लगाना शुरू कर देते हैं। इंजीनियर का ठप्पा, डॉक्टर का ठप्पा, आर्टिस्ट का नहीं, आर्टिस्ट का नहीं लगता, वो तो ब्रेन वॉश किया जाता है, डिफेक्टिव पीस होता है ऑब्वियसली। हाँ, तो भाई संविधान को कोई कैसे छोड़ देता? जैसे ही संविधान पैदा हुआ, सब लोग ने पूछना शुरू कर दिया कि ये बड़ा होकर क्या बनेगा भाई, डिक्टेटर बनेगा, कम्युनल बनेगा। एक्स ब्रिटिश पीएम ने कहा था, चर्चिल ने, कि ये तो सपेरों का देश है, ये सपेरा बनेगा। लेकिन हमारे लीडर्स ने कहा नहीं, हमारा कॉन्स्टिट्यूशन डेमोक्रेटिक बनेगा। हम्म? अब कितना डेमोक्रेटिक बना है ये तो, ये तो डिबेटेबल है। हम्म? उसी तरह से जैसे मेरे पिताजी चाहते थे मैं इंजीनियर बनूं, अब कितना बना ये तो डिबेटेबल है। हमारे भारतवर्ष का संविधान जिसे लिखा था डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर और उनकी टीम ने। दिलचस्प बात देखिए, पंडित नेहरू नहीं चाहते थे कि डॉक्टर अंबेडकर उनके कैबिनेट का हिस्सा बने, लेकिन father of the nation Mahatma Gandhi के कहने पर उन्हें कैबिनेट में बतौर लॉ मिनिस्टर शामिल किया गया था। यह उस दौर की बात है जब देश के बड़े-बड़े लीडर्स अपने मार्गदर्शक मंडल की सुनते थे, हैं? सुना जाता था। देख रहे हो, सुन रहे हो क्या बोल रहा हूं मैं? <laughs> ये वो दौर था जब डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को रिस्पेक्ट दिया जाता था, आज की तरह नहीं। For E dot G semicolon, <laughs> गवार एग्जाम्पल बोल रहा हूं। रतन टाटा ने Cyrus Mistry, What a mystery. Hrithik Roshan और अरविंद केजरीवाल और अरविंद केजरीवाल, मैं अब आपको बता रहा हूं, मैं इवन डेट पे मैं सीएम होता हूं और डेट पे मैं कॉमन मैन होता हूं। सीएम दोनों केस में रहता हूं मैं। <laughs> और हमारे संविधान को वक्त लगा दो साल ग्यारह महीने और अठारह दिन, इतना टाइम। ये इसलिए ना बिकॉज उस वक्त टेक्नोलॉजी नहीं थी। टेक्नोलॉजी अगर होती, लैपटॉप होता, प्रिंटर होता, अरे फर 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 टाइप किया, खर्र से वहां से प्रिंट आउट निकला, ऐसे कुछ हिसाब हो जाता है। अब देखिए, अब कैसे आईफोन सेवन का जनरेशन है, यहां पर अब चीजें फटाफट होने लगती हैं। जैसे आपको एक एग्जांपल देता हूं मैं, जैसे अभी हमारे देश में जीएसटी बिल जो है उसको सोलह साल काम चालू ही है अभी भी उस पर। लोकपाल बिल, लोकपाल जैसा इंपॉर्टेंट बिल हमने यूं पैंतालीस साल लग गए उसको भी। लेकिन ठीक है, पैंतालीस साल कोई ज्यादा टाइम नहीं होता, मतलब फोर्टी फाइव ईयर्स यार, इसमें क्या हुआ है फोर्टी फाइव ईयर्स में क्या हुआ है? सिर्फ पॉपुलेशन तो बढ़ी है और क्या हुआ, दस बारह सरकारें चेंज हुई हैं, राहुल भी पैंतालीस का है, चेंजेस नहीं आ रहे। बट देखो, यह मानो या ना मानो, हमारे कल्चर में, हमारे डीएनए में, हमारे जीन्स में है कि कहीं पर भी कुछ अच्छा होता है तो हम उसे बड़े आसानी से अडेप्ट कर लेते हैं। है थियरी ऑफ थर्मोडायनेमिक्स होती है, भाई क्रिएट नहीं कर सकते, बस यहां वहां से लेके अपना बनाओ। संविधान भी हमारा कुछ ऐसा ही है। संविधान में फाइव ईयर प्लान जो है उसकी सोच हमें सोवियत यूनियन से मिली, डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स का ढांचा आयरलैंड से मिला, the ideals of liberty, equality and fraternity जैसे भारी भरकम शब्द हमें फ्रेंच रेवोल्यूशन से मिले, और We the people का आइडिया हमें अमेरिका से मिला। तो इसे कहते हैं अडेप्ट करना। उसका मतलब आज के डेट में हमने कुछ अलग ही कर दिया है। जैसे कि अनु मलिक नहीं, जैसे कि प्रीतम दा नहीं, जैसे कि Kettan Singh नहीं, मैं, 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 मैं क्या कर रहा हूं, नहीं मेरा शो ओरिजिनल है, मेरा शो ओरिजिनल है, मेरा शो ओरिजिनल। फंडामेंटल राइट्स हमें छह मिले हैं जिनका हम उपयोग और दुरुपयोग बड़े अच्छे से करते हैं। देखिए भाई साहब, अगर आपको कुछ फ्रीडम दिए गए हैं तो रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम की चीज जो आपको देनी होती है वो आइए आपको बताते हैं वो चंद fundamental rights. Freedom of speech, जहां संविधान आपको मुंह से हागने की इजाजत देता है <laughs> और लोग हागने में जरा भी देर नहीं लगाते। सुनिए,
भारत तेरे टुकड़े होंगे, भारत तेरे टुकड़े होंगे, भारत तेरे टुकड़े होंगे।
दूसरा fundamental right, right against exploitation. तो लोग कॉन्स्टिट्यूशन को ही एक्सप्लॉइट करने लगते हैं। एक आदमी, and I am not making up this shit, this is a fact, search कर लीजिए इसके बारे में। एक आदमी जिसको काफी टाइम से सेक्स नहीं मिल रहा था, उसने एक डिओड्रेंट कंपनी पर केस ठोक दिया कि भाई साहब मैं सात साल से इनकी बोतलें खाली कर रहा हूं, लेकिन एक लड़की नहीं आई है मेरे पीछे भागते हुए। That brings us to our fundamental right number three, right to freedom of religion.
लोगों ने रिलीजन के अंदर ग्रुप्स बना लिए, उसके अंदर सब ग्रुप्स बना लिए। किसी को रिलीजन में आराम मिला, किसी को आसाराम मिला, आसाराम। फंडामेंटल राइट नंबर चार, culture and education rights. Culture के नाम पे तो जो धज्जियाँ उड़ाई गई हैं भाई साहब, मतलब लड़कियों का आप एग्जाम्पल लीजिए कि ऐसे कपड़े मत पहनो, हमारे कल्चर में नहीं है। रात को घर से बाहर मत निकलो, हमारे कल्चर में नहीं है। 25 साल के हो गए बेटा, शादी कर लो, हमारे कल्चर में है। साल भर हो गए शादी को, बच्चा पैदा कर लो, हमारे कल्चर में है, वरना आगे चल के क्या करोगे। चार लोगों ने कमरे में चाय पी ली, चर्चा कर ली, तो बन गया कल्चर। और जो ना माने उसकी धुलाई करना भी हमारा कल्चर। फंडामेंटल राइट क्रमांक पांच, राइट टू इक्वालिटी। वैसे तो कहने के लिए कॉन्स्टिट्यूशन में सभी नागरिक सलमान हैं, oops I mean to say समान है, समान है, लेकिन कानून के कुछ लॉज पढ़ के लगता है कि वो संविधान को ठेंगा दिखा रहे हैं। सॉरी, मैं कोहली का फैन हूं इसलिए ये निकला है, बाकी ठेंगा दिखा रहे पे ये आ रहा था। बतौर एग्जाम्पल मैं आपको बता दूं, अडल्ट्री से रिलेटेड आईपीसी सेक्शन 497 को अगर आप देखें तो उसमें देखिए, आपको बताता हूं, ये हस्बैंड है, ये वाइफ है। हस्बैंड ने एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लिया, वाइफ ने भी एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कर लिया, तो हस्बैंड से पूछा जाएगा तुमने अपने बीवी के साथ ऐसा किया कैसे, उस दूसरे मर्द से पूछा जाएगा तुमने किसी और की औरत के साथ ऐसा किया कैसे, और बीवी जो होगी वो गोवा जाएगी, ड्रिंक बनवाएगी, पिएगी, बोलेगी वाओ ये तुमने बनाया कैसे। <laughs> क्या भैया है भाई फेमिनिस्ट बहनों भाइयों, अरे इसके लिए आवाज उठाओ, अरे मोमबत्ती जलाओ, पिटीशन वगैरह साइन करो। अरे सच समझ रहे हो, समझ रहे हो, हाँ, क्या करें, हाँ, समझ रहे हो ना क्या। और आखिरी में फंडामेंटल राइट क्रमांक छह, राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज। इसका मतलब यह है कि अगर आपका कोई फंडामेंटल राइट वायलेट हो जाए तो आप ये राइट इन्वोक करके सरकार पर भी केस कर सकते हैं। इन शॉर्ट ये राइट बेसिकली रजनीकांत है। <laughs> ये संविधान जो है हमारे पिताजी की तरह है। ये चाहता है कि हम सुधर जाएं, हम चाहते हैं कि ये सुधर जाएं किसी तरह से। हमारे देश का नेता हमारे गर्लफ्रेंड के पिताजी की तरह है, जिनका बस चले तो वो हमें दुनिया से बेदखल कर दें, लेकिन संविधान जो है वो हमारी पुश्तैनी जायदाद है। ये बेदखल मतलब क्वेश्चन ही नहीं, बेदखल कहां से ना, नो चांस। और धीरे धीरे ही सही, मगर हमारा संविधान जो है उसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो अपग्रेड होता रहा है और होता जाएगा। बाकी 26 जनवरी का लॉन्ग वीकेंड आ रहा है, प्लान व्लान बनाइए, हैं, स्क्रॉल करो यार।